दोस्तों, ये है पोको M series के दो स्मार्टफोन जिसमें हमारे पास है Poco M6 Pro 5G और Poco M5। तो आज हम करेंगे इन दोनों स्मार्टफोन की Unboxing और comparison एक साथ और देखेंगे कौन सा स्मार्टफोन रहेगा आपके लिए सबसे बेस्ट। तो दोनों ही स्मार्टफोन येलो कलर के बॉक्स में आते हैं, जहां ब्लैक फॉन्ट में सारी डिटेल्स आपको मेंशन मिलती है। बैक साइड में हाईलाइट फीचर्स जिन्हें मैं आपको वीडियो में आगे बताता रहूंगा। तो चलिए फटाफट से दोनों स्मार्टफोन की Unboxing की जाए। तो सबसे पहले बॉक्स एसेसरीज की बात की जाए तो दोनों स्मार्टफोन के साथ फोन को सेफ्टी देने के लिए फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन के काफी अच्छे सॉफ्ट कवर मिल जाते हैं। इसके बाद साढ़े बाईस वोल्ट के चार्जर अडेप्टर आपको बॉक्स में देखेंगे, लेकिन फोन अठारह वोल्ट तक ही सपोर्ट करता है। टाइप सी यूएसबी केबल आपको दोनों स्मार्टफोन में मिल जाती है। हम आते हैं डायरेक्ट स्मार्टफोन पर। तो दोनों स्मार्टफोन का फ्रंट साइड का लुक कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। Poco M6 Pro 5G में आपको पंच होल डिस्प्ले मिलती है, Poco M5 में आपको ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिलती है। साइज का काफी बड़ा अंतर है, Poco M5 size में काफी छोटा है M6 Pro से। इन हैंड फील दोनों स्मार्टफोन हाथ में एक जैसे लगते हैं, थोड़े भारी लग रहे हैं दोनों स्मार्टफोन। दोनों की पावर को मैंने एक साथ ऑन किया था और यहाँ पर फास्ट ऑन हो गया है Poco M5। इसके अलावा दोनों स्मार्टफोन पर प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड भी लगे हुए आपको मिल जाते हैं। बैक पैनल आपको दिखाएं तो दोनों स्मार्टफोन के डिफरेंट बैक पैनल आपको मिलेंगे। Poco M6 Pro 5G में तो आपको ग्लास फिनिशिंग मिलती है बैक साइड में, बिल्कुल फ्लैट बैक पैनल दिया गया है डुअल टोन फिनिशिंग के साथ, ऊपर अलग फिनिशिंग नीचे अलग फिनिशिंग। इसके बैक पैनल में कोई भी स्क्रैचेस नहीं आते, हालांकि फिंगरप्रिंट काफी ज्यादा आ जाते हैं और कैमरा के इर्द गिर्द काफी ज्यादा धूल भी जमा हो जाती है। वहीं Poco M5 का जो बैक पैनल है वो भी डुअल टोन फिनिशिंग के साथ आता है। यहाँ पर आपको बैक साइड में कर्वी बैक पैनल दिया गया है और यहाँ लेदर फिनिशिंग आपको मिलती है। ये देखिए दोस्तों, इस पर स्क्रैचेस नहीं आएंगे। ऊपर कैमरा मॉड्यूल के आसपास फिंगरप्रिंट भी आएंगे और स्क्रैचेस भी आएंगे, तो कवर हमेशा लगा के रखें। और अब आपको दोनों स्मार्टफोन के कैमरा मॉड्यूल करीब से दिखाते हैं। तो डुअल कैमरा के साथ M6 Pro और M5 आता है ट्रिपल कैमरा के साथ। यहाँ दोनों ही स्मार्टफोन मेन कैमरा आपको दे रहे हैं 50 मेगापिक्सल का, दूसरा डेप्थ सेंसर कैमरा 2 मेगापिक्सल का और M5 में आपको तीसरा और M5 में तीसरा माइक्रो सेंसर कैमरा भी मिल जाता है आपको 2 मेगापिक्सल का। बगल में पोको पोको की ब्रांडिंग की गई है। फ्रंट में दोनों स्मार्टफोन 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देते हैं। कॉर्नर दोनों के राउंडेड हैं और यहाँ से बिल्कुल फ्लैट। राइट साइड में पावर ऑन की, जस्ट ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स, फिंगरप्रिंट सेंसर भी आपको पावर ऑन की पर अटैच मिलते हैं। ऊपर की साइड दोनों स्मार्टफोन दे रहे हैं आईआर ब्लास्टर, बगल में 3.5 mm का ऑडियो जैक और लेफ्ट साइड में मिलती है सिम ट्रे। और सिम इजेक्टर टूल की सहायता से हम दोनों सिम ट्रे को ओपन करके दिखाते हैं आपको। तो M6 Pro में आपको हाइब्रिड स्लॉट मिलता है, दो सिम कार्ड एक बार में लगा सकते हैं या फिर एक सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं एक बार में, जबकि M5 में ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिल जाते हैं, यहाँ आप तीनों एक साथ लगा सकते हैं। बॉटम में आपको मिलेगा प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक और स्पीकर ग्रिल। दोनों स्मार्टफोन की पावर तो ऑलरेडी ऑन हो चुकी है और इनकी जो ब्राइटनेस है हंड्रेड परसेंट है। तो दोनों स्मार्टफोन की डिस्प्ले को करीब से देखिए, कलर्स बहुत बढ़िया मिल जाते हैं दोनों स्मार्टफोन की डिस्प्ले में, लेकिन ब्राइटनेस कम लग रही है दोनों स्मार्टफोन में। 550 निट्स की ब्राइटनेस आपको M6 Pro में और M5 में आपको 500 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है। स्क्रॉल अप करते ही आपको यहाँ पर सारे के सारे एप्लीकेशन नजर आएंगे। काफी सारे प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन दोनों स्मार्टफोन में भर भर के दिए गए हैं। हालांकि इन अनवांटेड एप्लीकेशन को फोन से आप रिमूव करके प्ले स्टोर से फ्रेश एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन का टच काफी स्मूथ आपको मिल जाता है। 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आते हैं दोनों स्मार्टफोन। चलिए बात करते हैं डिस्प्ले साइज की। तो 6.79 इंच की full H D plus I P S L C D के साथ M6 Pro, M5 आता है 6.58 इंच की full H D plus I P S L C D के साथ। दोनों का aspect ratio twenty two nine, screen resolution ten eighty into two thousand four hundred sixty pixel का M6 Pro में, ten eighty into two thousand four hundred eight pixel का M5 में, पिक्सल डेंसिटी 396 PPI और 401 PPI। Corning Gorilla Glass 3 के प्रोडक्शन के साथ दोनों स्मार्टफोन आ रहे हैं। और दोनों स्मार्टफोन की हाइट भी देखिए, 168.6 मिलीमीटर की हाइट आपको M6 Pro में, M5 में आपको 163.9 मिलीमीटर की हाइट मिलती है। 8.1 mm की थिकनेस के साथ M6 Pro और M5 मिलता है 8.9 mm की थिकनेस के साथ। वेट 201 ग्राम का है M5 और 199 ग्राम का है M6 Pro, जबकि दोनों के अंदर 5000 mAh की बैटरी लगी हुई है। चलिए दोस्तों, अब हम दोनों स्मार्टफोन की जो सेटिंग है एक साथ ओपन करते हैं। अंदर जो इंटरफेस आपको नजर आएगा वो बिल्कुल सेम टू सेम नजर आएगा, रेडमी जैसा ही इंटरफेस है, रेडमी का ही सब ब्रांड है दोनों स्मार्टफोन। और यहाँ पर देखिए अबाउट फोन सेक्शन सबसे ऊपर दिया गया है। MIUI version 14.0.2 का मिलता है M6 में और M5 में आपको मिलेगा 13.0.5 का। दोनों स्मार्टफोन में आपको मिलती है फोर जीबी रैम और सिक्सटी फोर जीबी का internal storage, RAM type L P D D R four X, storage type U F S two point two, expandable memory one terabyte तक M6 Pro में और M5 में पाँच सौ बारह जीबी तक बढ़ाया जा सकता है। अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के प्रोसेसर की। तो दोनों स्मार्टफोन में 2.2 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर आपको दिया गया है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर M6 Pro है 5G और M5 है 4G। चिपसेट आपको दोनों स्मार्टफोन के अलग अलग मिलेंगे दोस्तों। Qualcomm Snapdragon 4 Gen 2 का मिलता है आपको M6 Pro में, जो बेस्ड है 4 nm के फैब्रिकेशन पर, और Adreno 613 के ग्राफिक आपको इसमें मिलते हैं। वहीं M5 में आपको MediaTek Helio G99 का चिपसेट मिलता है, जो बेस्ड है 6 nm के फैब्रिकेशन पर, और माली G57 के ग्राफिक आपको यहाँ पर दिए गए हैं। अब दोनों स्मार्टफोन के कैमरा पर एक छोटी सी नजर डालते हैं। तो दोनों स्मार्टफोन के रियर कैमरा को हमने नॉर्मल मोड में ऑन कर दिया है, एक ऑब्जेक्ट रखते हैं यहाँ पर। और दोनों स्मार्टफोन के कैमरा क्वालिटी बिल्कुल एक जैसी लग रही है। आप यहाँ पर करीब से देख सकते हैं, काफी कलरफुल कैमरा, काफी कलरफुल कैमरा दोनों स्मार्टफोन के आपको मिल जाते हैं। जूमिंग पावर देखते हैं तो दोनों स्मार्टफोन में आपको टेन एक्स जूम सपोर्ट मिल जाता है और ये दोनों स्मार्टफोन के टेन एक्स जूम क्वालिटी है। देख सकते हैं यहाँ पर कलर उतने फेड नहीं हो रहे और इमेज की क्वालिटी भी उतनी घट नहीं रही। पोर्ट्रेट का ऑप्शन आपको दोनों स्मार्टफोन में मिल जाता है। फ्रंट सेल्फी कैमरा 8 मेगापिक्सल के दिए गए हैं दोनों स्मार्टफोन में और काफी अच्छे सेल्फी कैमरा मिल जाते हैं, एक जैसे हैं दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट सेल्फी कैमरा। तो यहाँ पर जूमिंग सपोर्ट फ्रंट कैमरा में आपको दोनों स्मार्टफोन नहीं दे रहे हैं। बाकी दोस्तों वीडियो मोड में आप टेन एटी पी में थर्टी एफ पी एस तक दोनों स्मार्टफोन से शूट कर सकते हैं और यहाँ पर कोई सिक्सटी एफ पी एस या फिर टू के फोर के का कोई सपोर्ट दोनों स्मार्टफोन में नहीं दिया गया है। और अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के प्राइस की। तो Poco M6 Pro 5G हाल ही में लॉन्च हुआ है दोस्तों, four G B sixty four G B variant ग्यारह हजार रुपए के अंदर आपको मिल जाएगा। ऑफर का यूज करने पर आपको ये दस हजार रुपए के अंदर भी मिल जाता है। वहीं पर Poco M5 शुरुआत में तो काफी महंगा था ये स्मार्टफोन, बारह हजार रुपए ग्यारह हजार रुपए के आसपास मिलता था, लेकिन दोस्तों आज की डेट में ये फोर जी स्मार्टफोन मात्र आठ हजार चार सौ निन्यानवे रुपए में आपको मिल जाता है। तो काफी अच्छी खूबियां हैं M5 में और काफी अच्छे प्रोसेसर के साथ आपको काफी सस्ती रेंज में M5 मिल जाता है। लेकिन अब बात आती है मैं कौन सा स्मार्टफोन परचेज करना चाहिए। तो दोस्तों अगर आपको लेटेस्ट स्मार्टफोन ही पसंद है और 5G smartphone चाहते हैं तो M6 Pro आपके लिए बहुत बढ़िया स्मार्टफोन है। काफी अच्छा स्टाइलिश फिनिशिंग के साथ आता है ये स्मार्टफोन, जिसमें ग्लास बैक पैनल आपको दिया गया है, कैमरा क्वालिटी भी अच्छी मिल जाती है। वहीं M5 अगर आपका बजट ज्यादा नहीं है, 4G smartphone से आप काम चलाना चाहते हैं और साढ़े आठ हजार रुपए से ऊपर खर्च नहीं कर सकते, तो बहुत बढ़िया स्मार्टफोन जी नाइनटी नाइन के साथ आपको ये मिल जाता है। काफी अच्छे फीचर्स आपको इसमें दिए गए हैं। बाकी तो अपनी अपनी पसंद होती है, वो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आपको कौन सा स्मार्टफोन पसंद आया, कौन सा आप लेना चाहोगे। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे एक नया स्मार्टफोन परचेज करने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी।